पानी ने ले ली बच्चों की जान। इस वक्त हम old rajendra nagar में खड़े हैं, जहां पर तमाम वो कोचिंग का आईएएस इंस्टीट्यूट है। ये देखिए, इस लाइन से तमाम वो कोचिंग इंस्टीट्यूट है और यहीं पर रॉज आईएएस इंस्टीट्यूट है, जहां पर दो बच्चों की फिलहाल जो सूचना मिल रही है उसके मुताबिक कि दो बच्चों की फिलहाल मौत हो गई है। हालांकि मौके पर फायर ब्रिगेड की गाड़ी भी है, एनडीआरएफ की टीम भी पहुंच रही है, राहत बचाव का अभी भी जारी है। जब मैं ये आपको खबर दिखा रहा हूँ, करीब साढ़े बारह बजे का वक्त हो रहा है और अभी भी दमकल की गाड़ियां मशक्कत कर रही है कि जो अंडरग्राउंड बेस पार्किंग था वहां से पानी को निकाला जा सके। चूंकि वहां पर लाइब्रेरी बनाया गया था और लाइब्रेरी में पानी भरा, जिस कारण वहां मौजूद बच्चे की जान चली गई। हालांकि अभी दो बच्चे बताए जा रहे हैं, लेकिन यहां पर छात्र हंगामा कर रहे हैं। कुछ छात्र भी हैं जो यहां पर पढ़ाई करते हैं, हम उनसे भी बात करेंगे कि क्या दरअसल इशू है। ये बताइए कि यहाँ पर दो बच्चे की फिलहाल अभी पुलिस बता रही कि जान गई है, क्या है बेसमेंट में, क्या चल रहा था, कैसे?
देखिए, बेसमेंट लाइब्रेरी है, कोचिंग इंस्टीट्यूट का बहुत बड़ा, नीचे कम से कम मान के चलो अनुमानन सौ बच्चे लोग का है। तो ये जो बताया जा रहा है कि दो से तीन बच्चे लोग की जान गए, ये तो सरासर झूठ है, क्योंकि चार से पाँच बजे से बारिश स्टार्ट हो गया है, बच्चे रहते हैं बेसमेंट में पढ़ाई कर रहे हैं तो उनको पता नहीं चलेगा। तो अगर तेज बारिश के कारण, जो कि हर साल होती है, तो अनुमान मान के चलो कि पंद्रह से बीस बच्चे गलत भी हो सकते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि पंद्रह से बीस बच्चों का हो सकता है देहांत हुआ रहे लापरवाही के कारण। अब आप किसी की भी लापरवाही कह दें, लेकिन पंद्रह से बीस मेरा अनुमान है। अब बाकी देखो कल या परसों तक जब आएगा तो उसमें असलियत पता चल जाएगा।
इसकी सूचना आपको कैसे मिली कि यहाँ पर जो है वो बच्चे की जान गई है, यहाँ पर पानी भरा है, कैसे सूचना गई?
ये यहाँ के सब बच्चे लोग हैं, इंस्टाग्राम, ट्विटर ये सब पे अपने आप यूट्यूब पे खुद से चैनल पे व्लॉग बना के डालने लग गए। हम सब भी यहीं हैं, करोल बाग, राजेंद्र नगर, सब बच्चे लोग का हब है, यहीं सब बैठ के पढ़ते रहते हैं। तो जैसे ही पता चला बच्चे लोग आ गए प्रोटेस्ट के लिए।
ये बताइए कि बेसमेंट में जो लाइब्रेरी है, क्या ये सभी लाइब्रेरी का यही हाल है कि पानी भर जाता है बरसात होने के बाद?
देखिए, यहाँ का अगर आप देखोगे दिल्ली, दिल्ली का कैसे हालात है, अगर हल्का सा भी बारिश हो जाए या एक दिन भी जम के बारिश हो जाए तो बेसमेंट या अनुमान मान के चलो कि आपके हाइट तक का पानी भर जाता है। तो ये आप जो बिल्डिंग बना रहे हैं उनको ध्यान देना चाहिए, या तो बेसमेंट में आप कोचिंग वो मत डाले बच्चे लोग को बैठने का लाइब्रेरी, या तो आप सिर्फ इंक्वायरी ऑफिस डालिए। अगर यहाँ खुल रहा है तो ऐसी लापरवाही होगी हर साल।
ये बताइए कि क्या यहाँ पानी ऐसे ही लबालब भर जाता है?
हाँ, ये थोड़ा निचला एरिया है, इसमें हर साल पानी भरता है। आधे घंटे की बारिश में इस एरिया में पानी भर जाता है हर बारी। मगर ये पहला केस आया है कि बेसमेंट में किसी कोचिंग में पानी भरा है।
ये पहला केस, इससे पहले
बेसमेंट में पानी नहीं भरा है, इतना नहीं भरता कि किसी की जान जाए।
अच्छा, पहले ही ऐसा नहीं हुआ।
पहले नहीं हुआ है ऐसा। पहले ऐसे बेसमेंट में लाइब्रेरी भी नहीं होती थी। आजकल बेसमेंट में लाइब्रेरी ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है और बच्चे काफ़ी परेशान भी होते हैं इस चीज़ को लेके।
पुलिस अभी तो कह रही है कि दो बच्चे छात्र छात्राओं की जान गई है। क्या वहाँ पर जिस समय ये घटना हुई, आप लोग बता रहे थे कि छः सात बजे से ये हुआ था, छः सात बजे अमूमन बरसात के बाद हुआ है, तो क्या उस समय दो तीन बच्चे लाइब्रेरी में होते हैं? चूँकि आप यहाँ पे रहते हैं, क्या उस समय की स्थिति है?
उस समय कम से कम सौ पचा ज़्यादा नहीं तो तीस चालीस बच्चे तो होने चाहिए। और मैं एक जगह खाना खा रहा था तो वहाँ पर मेस में मुझे बताया गया था कि कम से कम पंद्रह डेड बॉडी निकाली जा चुकी है।
अच्छा, कितने बजे पता चला था?
ये साढ़े सात बजे के आसपास की बात है।
अच्छा, साढ़े सात बजे की।
जी।
तो पुलिस के मुताबिक तो अभी महज दो से तीन छात्र
अब ये तो पुलिस वाले क्या बता रहे हैं वो तो पता चलेगा बाद में। अभी मैं old rajendra nagar में।
कहाँ रहते हैं? क्या ये जो पानी भर जाता है, जो लाइब्रेरी बना हुआ है, क्या पानी पहले भी भरता था कि ये पहली बार हुआ ऐसा?
सड़कों पे तो हमेशा ही भरता है।
अच्छा, ये बताइए कि जो लाइब्रेरी में पानी भरा हुआ था, क्या अमूमन ये पहले भी होता था या पहली बार ही हुआ?
सड़कों पे तो हमेशा भरा रहता है, लाइब्रेरी में तो अभी तक नहीं हुआ था ऐसा। आज ये पहला केस देखने को मिला लाइब्रेरी में पानी भरा हुआ।
अच्छा, आप कहाँ रहते हैं?
मैं भी यहाँ पानी की टंकी के पास रहता हूँ और यहाँ सड़कों पे पानी भरना और लाइब्रेरीज़ में पानी भरना मुझे लगता है आम बात है। और जो राउस कोचिंग है ये पाँच साल से चल रही है, हर साल इनके यहाँ सामने पानी भराता है, नीचे भी पानी भराता है, लेकिन कोई स्टेप नहीं ली। और अभी सबसे दुखपूर्ण बात यह है कि हम सब बच्चे यहाँ रो रहे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे, हमारे भाई बंधु वहाँ पे बंद थे, लेकिन एक भी कोचिंग ओनर हमारे साथ खड़ा नहीं हुआ। ना तो कोई वाजीराम का ओनर आया, ना राउस का ओनर आया, ना किसी कोचिंग इंडस्ट्री का ओनर नहीं आया। इनको सिर्फ प्रॉफिट चाहिए, बच्चों से पैसे चाहिए और बस, कोई सेफ्टी नहीं देनी है, बच्चों की जान लेनी है। रात को दस बजे तक भी इन्होंने उसको लाइब्रेरी को ओपन रखा, ये भी एक गलत बात है। मतलब उसे जल्दी बंद करके बच्चों को घर पहुंचाना था। दूसरी बात, सरकार की नाकामी भी तो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि एनओसी सर्टिफिकेट आपने ऐसी जगह क्यों दिया जहां सीवेज लीक हो रहा है, पानी अंदर जा रहा है, तो सरकार को चेक करना चाहिए था। दिल्ली सरकार क्या कर रही है, हर जगह पानी भरा हुआ है। कल एक बच्चा इलेक्ट्रिसिटी पोल से डर के मर गया। हम लोगों को निकलने में डर लग रहा है। अभी हम, मेरे भाई, हम लोग आ रहे थे, हम यही सोचते हुए आ रहे थे, डरते हुए कि यार हम लोग जा रहे हैं, कहीं कुछ ऐसा ना पकड़ लें कि इलेक्ट्रिसिटी लग जाए और हम भी ख़त्म हो जाएं। सरकार अभी अपडेट भी नहीं दे रही है कि कितने लोगों की कैजुअलिटी हुई है।
ये नहीं बता रही कैजुअलिटी नहीं छुपा रहे हैं ये लोग कि बता भी नहीं रहे हैं कि उधर कितनी कैजुअलिटी हुई है, क्या है, बच्चों को ये छुपा रहे हैं ये लोग खुद।
एटलीस्ट।
अच्छा, ये बताइए, आप भी लाइब्रेरी जब जाते हैं,
नहीं, मैं यहीं पे रहता हूँ, यहीं पे मेरा घर है। शुरू से जब सूचना मुझे अराउंड सात बजे के आसपास मिली, मुझे कॉल आया था कि यहाँ पे ऐसे ऐसे हो रहा है प्रॉब्लम, तो मैं देखने के लिए गया था।
आपको सूचना?
मैं आगे ही खड़ा था। अब ड्रेनेज की बात अगर इस रोड की करते हैं तो यहाँ पे लगभग घुटने तक पानी भरता है और जहाँ पे लाइब्रेरी है वहाँ पे कमर तक पानी भरता है। तो जब इतना ज़्यादा पानी भरेगा तो प्रॉब्लम ड्रेनेज का है, जो कि इस बार साफ़ नहीं करी गई है जितना भी होता है। तो लास्ट ईयर तक थोड़ा बहुत ट्रक्स वगैरह आते थे, इस बार कुछ नहीं करा गया, तो इसलिए इतना बड़ा हादसा है। अभी जब हमें कितने लोग हैं कितने नहीं है वो तो अभी तक पता नहीं चलेगा, क्योंकि वहाँ पे अब पुलिस ने पूरा कॉर्डन ऑफ कर दिया है एरिया को। तो जैसे जैसे अभी आगे सूचना मिलेगी तो आगे सबको पता लगता जाएगा।
तो आप आप छात्र हैं?
यस छात्र हाँ मैं जाता हूँ।
आप जाते हैं लाइब्रेरी में? तो ये बताइए कि जिस समय ये जिस समय ये छः सात बजे का घटना है कि बारिश के बाद ये घटना हुई, तो उस समय कितने छात्र अमूमन रहते हैं लाइब्रेरी में?
मैं वहाँ पे नहीं यस यस अभी तो जैसे पता चला पच्चीस बच्चे थे अंदर ठीक है?
पच्चीस बच्चे।
हाँ लेकिन जो रिपोर्टिंग अभी आ रहा है जैसे बता रहे हैं कि दो बच्चे डेथ हुआ है लेकिन आ, मुझे लग रहा है अंडर रिपोर्टिंग है क्योंकि वो गलती तो दोनों गलती है एमसीडी वाले का भी और इंस्टीट्यूट वाले का। बेसमेंट में इतना डेप्थ रखा है उसके बाद जो लाइब्रेरी पंचिंग सिस्टम था वो बंद हो चुकी थी वो। उसको जो है कोई देखने वाला नहीं था बच्चे अंदर जो लेडी सॉरी लड़की थी उसमें उसमें लड़की को तैर नहीं पाया। ये मुझे लगा
कितने लोगों निकल गए होंगे?
I don't know कितने निकले पच्चीस बच्चे अंदर थे उस टाइम जो बच्चा निकला है पैंतीस पैंतीस हाँ जो बच्चा निकला है फ़र्स्ट टाइम जो बाहर निकला है जो तैर करके बाहर निकला। और यूपीएससी आईएएस बनाने वाले इंस्टीट्यूट सब है और वो ह्यूमन राइट की बात करते हैं मानव मानव अधिकार की बात करते हैं तो खुद मानव अधिकार की हेल्प मतलब नहीं कर पा रहा है वो। क्या ये जाते हो? नेक्सस है पॉलिटिकल और और ये दोनों का नेक्सस है मुझे लग रहा है ये I don't know.
कितने कितने बच्चे निकल गए?
कुछ कह रहे हैं कि दो दो की डेथ हुई है। <clears throat> कुछ कह रहे हैं कि
निकल कितने गए?
यहाँ पे तो हमें पता नहीं है।
आपको सूचना
सारे पॉलिटिशियंस को सिर्फ बताया जा रहा है, जो पॉलिटिशियंस आ रहे हैं उनको बताया जा रहा है। स्टूडेंट वहाँ पे चार पाँच घंटे से खड़े हैं, उनको कुछ नहीं बताया जा रहा है और पुलिस वाले उनको कुछ नहीं बता रहे हैं, मीडिया उनको कुछ नहीं बता रही है। सारे कोई भी पॉलिटिशियन आ रहा है अंदर जा
मीडिया के पास भी वही जानकारी होगी जो पुलिस बता
तो अब ये तो उनकी प्रशासन की जिम्मेदारी है कि वहाँ पे मीडिया को भी नहीं जाने दे रहे, मीडिया को नहीं जाने दे रहे तो स्टूडेंट्स को कहाँ से पता चलेगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे पूरे तार लटक रहे हैं। ये दिल्ली की मतलब एक सबसे महंगी जगहों में से, जहाँ पे नॉर्मल लोग रहते हैं, सबसे महंगी जगहों में से है। दस मिनट बारिश होगी तभी पानी भर जाएगा, दो घंटा बारिश होगी तो कमर तक पानी भर जाएगा और बिजली के तार पूरे लटकते रहते हैं। वो आयरन के जितने ओनर हैं वो रेंट बढ़ाए जा रहे हैं, बढ़ाए जा रहे हैं, मतलब उनका कोई लिमिट ही नहीं है। और सुविधा चार पाँच साल किसी भी छात्र से पूछ ले, चार पाँच साल पहले जो सुविधा थी वो खराब हो चुकी है, उससे आगे कोई सुविधा बढ़ी ही नहीं है। यहाँ पे मतलब सिर्फ रेंट बढ़ा जा रहा है और उसके बाद कोचिंग वाले नेक्सस बना के लड़कों की भीड़ बढ़ा रहे हैं।
आप क्या कह रहे हैं?
आए दिन गर्मी के मौसम में बिजली के खंभों में आग लगी गई है।
आप
रोजाना मौके पे।
सोचिए कि जो बिल्डिंग में ये हादसा हुई है वो एक साल पहले बन के तैयार हुआ है। इसके अगल बगल में एक साल पहले वाली बिल्डिंग में अगर ये हो सकता है तो बाकी सारे ओ और करोल बाग में पुरानी बिल्डिंगों में क्या हालत होगा आप बताइए।
और वो एरिया फेमस है, वहाँ पे हर बार बारिश में पानी भरता है, तो बिल्डिंग बनाने वालों को ध्यान में रखना चाहिए।
यहाँ का ये एक फेमस एरिया है, बच्चों का कोचिंग इंस्टीट्यूट का हब है। ये कोचिंग इंस्टीट्यूट की ला, लापरवाही है कि अगर वो बिल्डिंग बना रहे हैं एक साल पहले तो उनको ध्यान देना चाहिए, क्योंकि ये पहले साल बारिश नहीं हुई है, हर साल से मान के चलो ये दस साल का कम से कम बारिश का रहेगा। अगर आप कोई भी बना रहे हो तो आपको इतना तो पता चलेगा कि कितना पानी आ रहा है। और उसमें भी अगर आप नीचे ऑफिस डाल रहे हो, ऑफिस डालो या तो लाइब्रेरी मत डाल दो, लाइब्रेरी डाल रहे हो आप, बच्चे लोग को पढ़ा रहे हो, तो ये सब लापरवाही है कोचिंग इंस्टीट्यूट की, एमसीडी की, या तो आप जिस पे भी लापरवाही बोल सकते हो सबकी है।
हाँ तो ये लापरवाही है जिसके कारण पानी भरने के कारण दो छात्रों की फिलहाल अभी पुलिस ऐसा बता रही कि अभी दो छात्र, एक छात्र एक छात्राओं की फिलहाल जान गई। अभी भी एनडीआरएफ की टीम मशक्कत कर रही है। ये क्लियर नहीं किया गया है कि दरअसल कितने लोगों की डेथ हुई है, कितने छात्र छात्राएं अंदर फंसे हुए थे, कितने लोगों की मौत हुई। हालांकि जो यहाँ पर छात्र रह रहे हैं वो लगातार ये आरोप लगा रहे हैं कि यहाँ पर ये स्थिति, थोड़ा सा भी पानी होता है तो यहाँ पर ये स्थिति हमेशा उत्पन्न होता है, लेकिन इसको नज़रअंदाज किया गया, जिसके कारण ये स्थिति हुई कि वहाँ पर जो बायोमेट्रिक सिस्टम से गेट ओपन और बंद होता है वो बंद हो चुका था, वो खुला नहीं, जिस कारण उसमें रह उसमें पढ़ने गए बच्चे की जान फिलहाल चली गई है। हालांकि अभी भी रिपोर्ट आना बाकी है कि कितने बच्चे उसमें थे, कितने बच्चे को सुरक्षित निकाल लिया गया है और कितने बच्चे की अभी तक डेथ हुई। हालांकि पुलिस की तरफ से जो ये लोग कह रहे हैं इसके मुताबिक दो, एक छात्र एक छात्राओं के बारे में बताया जा रहा है, लेकिन औपचारिक बयान आना अभी भी बाकी है। वीडियो जर्नलिस्ट संजय शर्मा के साथ अमित चौधरी, न्यूज नेशन, दिल्ली।